आगे आप लोग, स्वागत है आपको मेरे चैनल क्रिटी निट्यानदा में, आज मैं आपको कुछ नया बताने वाली हूँ, तो उस नया का नाम क्या है, आज मैं आपको थाठ के बारे में बताऊंगी, थाठ की डेफिनेशन, विद एक्जामपल, और थाठ करते कैसे हैं, गोबल, वो मैं आपको बताऊंगी, तो चलिए, सबसे पहले मैं आपको ये बता दू, थाठ खेलते हिसे हैं, थाठ कहा जाए, कथा निट्टे को शुरू करने की तरीखे को थाठ कहा जाता है, शुरू करने हा तरीखे बहुत ही मतलब मनुहारी तरीखे से कथा निट्ट को शुरू किया जाए, उसे थाठ कहते हैं, थाठ का दूसरा नाम लक्षण निट्ट भी होता है, लक्षण निट्टे, तो ये दोनों एक ही है, इस दोनों में कभी कन्फ्यूस बंत हो येगा, द नाम लक्षण निट्ट है, थाठ और लक्षण निट्ट है, दोनों एक ही है, और तीसरी की जगर में आपको बताऊँ, थाठ में हेवल हातों के मूवमेंट्स, पैरों के मूवमेंट्स, गर्दन के मूवमेंट्स, आखों के मूवमेंट्स, आखों के मूवमेंट्स, तो इसमें अलग अलग तरीकें से आपको पूरा पैरों का संचालन दिखाना होता है। हाँ इसमें कोई फेशल एस्पेशन नहीं होता। यह थे में में पॉइंट्स थाठ है। अब मैं आपको एक्जामपल के तौरट पर अगर मता हूँ तो जैसे कोई मुवी निकलती है। मुवी निकलने से पहले ट्रेलर आता है। हाँ तो ट्रेलर होता है दो-तीन मिनटार बड़ वो पूरा मुवी का एक कहा जार समरी होती है। जिसे देखके इंसान ये आईडिया लगा लेता है कि हाँ मुवी में क्या-क्या होगा। मुवी कैसी होने वाली है उस चीछा आइडिया अबी ट्रेलर देखके पता चल जाता है। उसी प्रकार से होता है THART थार्ट वहां में हिसाबते ट्रेलर बोल सकते हैं, थार्ट इसलिए शुरू में हिया जाता है, ताकि लोगों को समझ आजाए कि कतर निट में किस प्रकार से हाथ हो ही संचालन होंगे, फुट वर्क होगा, आखें कैसे जाएंगी, आइब्लोस कैसे जाएंगे, गर्दन कैसे इसलिए इसमें फेशल एस्प्रेशन नहीं होते हैं, इसमें केवल पूरे संचालन होते हैं, तो इसी मूवी जो मैंने आपके एक्जाम्पल दिया, उससे मुझे लगता आपको समझ आखेंगे होगा, थार्ट कहते किसे हैं, इसलिए थार्ट को शुरू में किया जाता है, बाद में कहानिया होती है, ताहि समरी पढ़े हैं लोगों को कहानी समझाए, उसी प्राकाल थार्ट को देखेंगे लोगों को कथर निटिव समझाए, इसलिए कहते हैं थार्ट, तो चलिए अब थार्ट करते कैसे हैं, वो मैं आपको बताती हूँ, चलिए उस थार्ट करते जादर टाइम ना लेते हुए, मैं आपको शुरू कर से बता से हुए, परहे हम स्वीदे खड़े हो जाएंगे, और हातों में ये वाली मुंत्रा बना लेंगे, और इसको ऐसे रखेंगे, हम अभी आठ मात्रा तक तकार करेंगे, एक्चिरी कहा जाएंगे, बारा मात्रा तक ह ही करेंगे, उसके बाद हमारे मुव्मेंट्स शुरू होंगे, हाँ, नौवे मात्रा से हमारा हैंड मुव्मेंट्स शुरू होगा, बड़ हमारा बारा मात्रा तक तक तकार चलेगे, तक तकार करते हाँ, एक चीज़ और तकार करते समय हमारे जो आख, हमारे जो आखोंवे बहुतितों पूर्नेटों कोंटर जाएंगी। जाएंसे एंक दो तीन चार पाँट छेट शेक साथ आट्ड। मतलब कब़ंगें। आगुंसे हम चाहिएं। कॉर्नेर तूर्नेर की हो चाहिए। 12 मारत में आपको मूला कर यह दिखा तरहें। पहला इसका है, चलिए, एन, दो, तीन, चार, पान्ट, छे, साथ, आड़, दो, ज़र, ज्यारा, बारा तैं हमारा तद्वारी चला है, बारा मात्र का, नौवे मात्रा से हमारा ये हाथ खुल जाएगा हाँ, तो आपने चीज मैंने बताई होगी भूबी प्रडाम में, शायल ये, तो मैंने दोनों हाथ को खुल से बताया था, इसमें कि लिए हाथ पुले हाँ, एह हाथ, ऐसी रहेगा, एह हाथ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, इसको आगर हम दिने चार बात्रा में ये पूरा कि आप इंतना समझ आया होगा, चलिए अब बढ़ते हैं आगे, आगे है स्टेप में, तो करना हिया है, फिर बारा मात्रा खकम हुआ, फिर आएगा तेर इकिर्ट, पहरा बोल आएगा तेर इकिर्ट, इसको अगर हम देखें तो दो मात्रा में दिन सकतें, तेर इकिर्ट, तो देखिए कैसे होगा, फिर प्रिक्ट, पहले हमारा हाथ पहले सामने की ओर खुलेगा, तो हमारा लाइट लेट पीछे जाएगा और ये दोनो हाथ सामने की ओर खुलेंगे, फिर पहले हमारा लेट लेट पीछे जाएगा, और दोनो हाथ सामने की ओर खुलेंगे, फिर हमारा left to left जो आए हम पैर वो उसके बराबर से आ जाएगा तो हमारा left left के साथ हाथ भी अपनी जानब वाकत आ जाएगा तो चलिए दो मात्रा में इसको करना ले तो चलिए मैं बताती हूँ फिर से कैसे कर चेगे तेर-कित दो मात्रा है याद है का तेर-कित तास को समझ आया चलिए अब आज़े बढ़ते हैं तेरे जट के बाद आता है है फे-ई-या फे-ई-या यको तीन मात्रा में आप लीजेगा तो कैसे करें को हूँ तीन मात्रा में इसको अब देगे, पहले आपको पैर केसे बतानों, इसमें पैर कैसे चलाना है, खे, ई, या, बस तेवर थे पे हम पूला पैर मारेंगे, और ए और या पर हम तेवर एडी, बतनब की एडी मारेंगे, पंजाम बारा जबीर में टिका रहे हैं, खे, बतनब 1, 2, 3, आपको इसना समझ जाया पैर में इस तब अम हाथ वाले इस तब देखी, खे, ई, या, तीन मात्रा में, 1, 2, 3, हमारा राइड हैड कॉर्णर के और जाए हां, वो भी आहां पीछे कॉर्णर के और, थी, तो हम राइड साइड कॉर्णर में देखेंगे, हमारा थोड़ा सा शोल्डर में ऐसे ज आइगा और हमारा हाल भी और कॉर्णर पे हे जाएगा, कॉर्णर से तीन स्टेम में, 1, 2, 3, सामने आजाएंगे, तो इसको समझनी process कीजिएगा corner में जाएंगे, हमारा face भी, shoulder भी अब तीर मात्रा में corner से सामने आना है तो देखेंगा two three one two three अब इसको बोल में ताथ अगर हम करें तो थे-ई-या समझाया आपको थे-ई-या अब आगे बढ़ते हैं थे-ई-या के बाद आएगा थे-थी थे-ई-या थे-थी दो बात्रा में इसको गिलिएगा थे-थी तो थे-थी में आपको पहले बता दू पैल कैसे चला रहे है इसके वर one two पूरा पूरा पैल मारना है थे-थी पूरा पूरा पैल थे-थी हम लेफ्ट लेंग्य में पूरा पूरा पैल मारेंगे यह पैल हमारा टीका रहेगा राइट लेफ्ट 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 में हम थे-थी मारेंगे और हार हमारा कैसे जाएगा उस लेफ्ट कॉर्णर पीछे साइड लेफ्ट कॉर्णर पर जाएगा चोल्डर और नेक के साल उसमें हमें दो मात्रमेगी कॉर्णर जाने जाके सामने डाना है समझ आए आपको अब इसको फुरा नेख लीजिए तेर किट से अब आगे पढ़ते हैं नेक इस्टर की तरह इसमें तीन मात्रा में लिया जाए है आखरी का है यह हम तीन मात्रा में लेंगे और इसको इसकी बोल जाए तर तर धा तर तर धा तीन मात्रा में लेंगे तर तर धा चलिए मैं बता दो कैसे इसको करेंगे हम करें हमारे दोनो हाथ corn denied झाएंगे हमरे उस्टर मात्रा बन पर दो हाथ और उसके साथ हमारे लेट लेकं खुलेंगा और पीछ हे पार्न बना सप्साओं तू ठी अब देखें यह हमारा लेफ्ट पेल फुला दोनों हातों में साथ हमारा राइट लेग जब पीछे आएगा तो हमारा दोनों हाथ भी अपनी जगह आजाएगा बंद हो जाएगा लेफ्ट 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 रहेगा दो मात्रा सक तीसरे मात्रा में हमें सम देना है तो सम के लिए हमारा फिर मैँ होना ऐसे आ रहेगा तो देखिए में आपको सम्जाद्री कैसे है वान तुछ हम पोजीशन पहली खड़े पहली हो जाएंगे हमारे पोजीशन के साथ बस लास्ट में हमें अपना neck move करना है वो भी eyebrows थोड़ी ऐसे उठी रहेंगी आखें इंदम उस corner पे रहेंगी हमारी आखें ना इंदम उढ़ जाएंगी ना हमारी eyebrow हमारा neck इंदम corner right side सामने के और corner पे रहेगा तो चाहिए फिल्टर आपको बैसे जिखाते हूँ one, two, three अब इसको अब बोल के साथ हम करें तो लेखी कैसे करेंगे तर्ट, तर्ट, दा यह बार हम इसको फूरा starting से करते हैं बेरा रोखें ताकि आपको पूरां clear हो है चाहिए one, two, three, four, five, six, five तो यह थी थी थाड आपको समझा गया होगा यह थाड कहते किसे हैं और थाड करते कैसे हैं हाँ अगर कोई आपसे पूछे थाड किसे कहते हैं तो सिंपल सा जो मैं आपको बता है एक सेंटेंस में बोला जाए तो कथर निर्टे हो शुरू करने के मनोहारी तरीके हो थाड कहा जाता है यह सिंपल सी एक लाइन है मतलब कथर निर्टे हो शुरू करने के मनोहारी तरीके हो थाड कहते हैं तो I hope आपको समझा गया होगा थार्ट बहुत सारी होती है आज मैंने आपको केवल यह ही थार्ट बताई है नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक और थार्ट बताऊंगी ताहिए कम से कम दो थार्ट आपको पता रहें होती तो बहुत सारी है बड़ दो या तीन थार्ट मैं आपको बताऊंगी ताहिए आपको समझाए कि थार्ट करते कैसे है और आपको और ख्लैरिफाई हो जाए हाँ जिसे मेरी मतलब की थार्ट मैंने जिस तरीखे से बताया नहीं समझाए होगा वो फ्लीज मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताएगा ताकि मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको और अच्छे से मेरी पूरी कोशिश रहे ही कि मैं आपको और अच्छे से क्लियर कर सकूँ चलिए तब तक आप इसी के साथ प्राक्टिस करते रहें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नडाम